तो आज इस video में हम आपको एक ऐसा तरीका बताने वाले हैं जिससे आप अपने पूरे घर का लोड पूरे दिन भर आप अपने solar panel से चला सकोगे और रात के टाइम में वही लोड आप अपनी Battery से चला पाओगे। तो इसके लिए आपको कितने वाट का solar panel खरीदना पड़ेगा और कितने एम्पियर की Battery खरीदनी होगी, ये हम आपको इस video में बताने वाले हैं। देखिए गाइस, सुबह से शाम तक आप अपने घर का लोड solar panel से चला पाओगे और रात के टाइम में वही लोड आप अपनी Battery से चला पाओगे। तो ये पूरा प्रोसेस हम आपको बताएंगे कि क्या आपको करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपका पूरा लोड जो है सोलर और Battery के ऊपर ही डिपेंड हो जाएगा, तो आपको इलेक्ट्रिसिटी की कोई ज़रूरत नहीं है। यानी कि अगर आप इलेक्ट्रिसिटी भी आपके घर में है तो आपके घर का बिजली बिल एकदम ज़ीरो रुपये आएगा, या फिर आप चाहो तो इलेक्ट्रिसिटी कटवा भी सकते हो। तो चलिए पूरा प्रोसेस हम आपको बताते हैं कि कैसे आपको क्या करना है। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अभी तक इस video को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस video को लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर नए होंगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियोज़ हमारे चैनल पर देखने को मिलते रहते हैं। सबसे पहले देखिए दोस्तों, आपको ये देखना है कि आपके घर पर टोटल लोड कितना है। एग्जाम्पल के तौर पे हमने 200 वाट लोड के बारे में बता रखा है और आपको बताएं कि अगर आपके घर में 200 वाट का लोड है तो आपको कितने वाट का सोलर लेना होगा और कितने एम्पियर की Battery लेनी होगी। देखिए, आप अगर आपके घर में 200 से ज़्यादा का लोड है, 300 वाट का है, 400 वाट का है या फिर 500 वाट का भी है, तो सेम ट्रिक आपको इस्तेमाल करना है, सेम कैलकुलेशन आपको करना है जैसे हम इस video में आपको करके दिखाने वाले हैं। देखिए फ्रेंड्स, 200 वाट में यहाँ पर आ जाता है कि अगर हम दो सीलिंग फैन को अगर हम 24 घंटे तक चलाते हैं तो 100 वाट हमारा सीलिंग फैन हो जाता है। यानी कि एक सीलिंग फैन अगर हमारा 50 वाट का है तो दो सीलिंग फैन मिलके हमारा 100 वाट का हो जाता है। और सीलिंग फैन ही एक ऐसा डिवाइस है जो कि हम पूरे 24 घंटे हम इस्तेमाल करते हैं। अगर हमारे पास 10-10 वाट का एलईडी बल्ब है और हम 5 एलईडी बल्ब का इस्तेमाल करते हैं पूरे 24 घंटे के लिए, तो पांचों एलईडी बल्ब मिलके 50 वाट की हो जाती हैं। यहाँ पर दोनों मिलकर 150 वाट की यही हो यही हो चुकी है। इसके बाद अगर हम टीवी का इस्तेमाल करते हैं तो अगर हमारा टीवी 50 वाट का है तो अगर हम टीवी को नॉर्मली 6 से 7 घंटे इस्तेमाल करते होंगे। उसके बाद अगर हम मोबाइल फ़ोन वगैरह चार्ज करते हैं तो टोटल एवरेज हम आपको बता रहे हैं कि 200 वाट हम पूरे 24 घंटे तक इस्तेमाल करते हैं। अगर आपके घर का लोड 300 वाट है तो सेम आपको भी ऐसे ही कैलकुलेट करना है। अगर आप इन सब के लोड के अलावा फ्रिज वगैरह चलाते हो, कूलर चलाते हो, तो सबको ऐड कर लेना है कि आपका टोटल वाट कितना हो जाता है। जितना हमारा वाट निकल के आया हुआ है इसमें हमें पावर फैक्टर को डिवाइड कर देना होता है। क्योंकि पावर फैक्टर इसलिए डिवाइड करना है क्योंकि दोस्तों हम जो भी लोड चला रहे हैं वो एसी वाली लोड चला रहे हैं, तो हम सोलर का डीसी करंट, Battery का डीसी करंट हमें एसी में कन्वर्ट करना पड़ता है, क्यों उसके लिए हमें इन्वर्टर का इस्तेमाल करना पड़ता है। तो इसलिए हमें पावर फैक्टर को जरूर कैलकुलेट कर। तो यहाँ पर हमारा टोटल वाट निकल के आ जाता है 250, यानी कि 200 वाट का हमारा उपकरण हो गया और हमें 50 वाट एक्स्ट्रा हो जाता है अगर हम पावर फैक्टर को भी ऐड कर लेते हैं तो। तो 250 वाट हमें लोड लेकर के चलना होगा। अब हमें देखना होगा 250 वाट लोड चलाने के लिए हमें solar panel कितने वाट की परचेस करनी पड़ेगी। तो देखिए दोस्तों, आप चाहें तो 300 वाट का भी solar panel लगा सकते हो या फिर 350 वाट का भी solar panel आप लगा सकते हो। 300 वाट का solar panel लगाओगे तो पूरे 8 घंटे तक ये आपके घर का सारा लोड चला सकेंगे। मतलब जितना देर धूप रहेगा उतना देर तक हमारा 300 वाट solar panel हमारी घर का ये 200 वाट का उपकरण चला सकेगा। लेकिन दोस्तों आठ घंटे के आठ घंटे ही चलाएगा, लेकिन हमें पूरे 24 घंटे इलेक्ट्रिसिटी चाहिए होता है। तो आ, अगर हम 24 को डिवाइड करते हैं 8 से तो 3 आता है, यानी कि दोस्तों हमें तीन गुना बड़ा solar panel परचेस करना है। मतलब कि अगर हम 300 वाट का solar panel परचेस करते हैं तो हमारा 250 वाट का लोड चला रहा है, तो हमें 900 वाट का solar panel परचेस करना पड़ेगा पूरे 200 वाट का लोड पूरे 24 घंटे चलाने के लिए। तो 900 के अलावा दोस्तों आप एक किलो वाट भी solar system लगाओगे तो आपके घर का पूरा 200 वाट लोड जो है पूरे चौबीस घंटे तक चल जाएगा। यहाँ पर हम आपको बता रहे हैं कि हमारा solar panel आठ घंटे ही बिजली बनाता है, तो बाकी का सोलह घंटा हमें इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, तो उसके लिए हमें तीन गुना बड़ा solar panel परचेज करना पड़ता है, क्योंकि एक आठ क्योंकि 300 वाट solar panel से हमारी दिन भर की लोड चलेगी और बाकी का solar panel जो है 600 वाट जो बच जाता है वो हमारी Battery को चार्ज करेगा, ताकि यही Battery का हम नाइट के टाइम में इस्तेमाल कर सकें। तो अब हमें देखना होगा कि हमें बैटरीज कौन सी परचेज करनी पड़ेगी ताकि दिन में हमारा लोड भी चला सके और और नाइट के टाइम में भी हमारा लोड चला सके। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, Battery के लिए अगर आप एक किलो वाट का solar system यूज करते हो तो आप डेढ़ सौ एम्पियर की दो solar Battery का इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर दोस्तों दो दो सौ एम्पियर की भी दो solar Battery का इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपका बजट कम है तो आप डेढ़ सौ एम्पियर की दो Battery का इस्तेमाल करोगे तो आपका काम चल जाएगा। यही नहीं दोस्तों, इन सब के अलावा अगर आपको यूपीएस कोई परचेस करना है तो आपको यूपीएस पाँच सौ से साढ़े पाँच सौ वीए का आपको यूपीएस लेना पड़ेगा। देखिए दोस्तों 500 भी अगर आप नहीं लेना चाहते हो, आप कोई छोटा सा कन्वर्टर ही ले लेते हो जो कि आपके डीसी करंट को एसी में कन्वर्ट कर दे, तो वही आपका काम चल जाएगा, क्योंकि आपका लोड बड़ा नहीं है। अगर आपका लोड 300 वाट 400 वाट है तो ही आपको यूपीएस परचेस करने की जरूरत पड़ेगी। अदरवाइज अगर आप छोटा सा कोई कन्वर्टर ही ले लेते हो जो कि 250 से 300 वाट तक का आउटपुट सप्लाई आपको दे सके, तो मेरे ख्याल से वो परफेक्ट रहेगी, क्योंकि उसमें ज़्यादा करंट लॉस नहीं होगी। ओके गाइस, सबके अलावा दोस्तों आपको एक सोलर चार्ज कंट्रोलर भी परचेस करना है, क्योंकि सोलर चार्ज कंट्रोलर हमारी Battery को ओवर चार्ज होने से बचाता है। सोलर चार्ज कंट्रोलर के बिना आप अपनी Battery को चार्ज बिल्कुल भी मत कीजिएगा, नहीं तो आपकी Battery जल्दी ही खराब हो सकती है। ठीक है गाइस, अगर इन सब डिवाइस का अगर आप प्राइस जानना चाहते हो तो आप हमें कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा। ये वीडियो थोड़ा सा लंबा जरूर हो रहा है, इसलिए हम इस वीडियो को हम यहीं पे स्टॉप करते हैं। तो अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर नए होंगे तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें।